अब तीसरे तरीके के सवाल कैसे मिलते हैं ना, वो लिख देगा, क्या लिखेगा कि एक कंटेनर है, हाँ सर एक कंटेनर है, 25 मिनट में वो हाफ, मतलब 25 मिनट में वन बाय फोर भरता है, मतलब 25% भर जाता है, तो कितना टाइम इसको और लगेगा पूरा कंप्लीट होने में। तो अरे भाई एक का डबल, अरे यार तुमने हेरा फेरी नहीं देखी, <laughs> बोल 21 दिन में पैसा डबल, फिर उसके 21 दिन में पैसा 4 गुना, फिर 8 गुना, 16 गुना, ऐसे चलता ना, वैसे ही इसमें बैक्टीरिया का डिवीजन है।
ये बाबूराव का स्टाइल है।
हाँ भाई कैसे हो सब, सब बढ़िया सबके जीवन में। तो अब पता एक comment आया था मेरे पास कि भाई BACTERIAL DIVISION के जो क्वेश्चंस होते हैं उनको कैसे करें। देख भाई पहले तो आप ये बात समझो कि भाई साहब ये जो क्वेश्चंस आते थे इस टाइप के, ये पी एम टीज़ में आते थे। अब क्या इन्होंने मॉडिफाई किया, इन्होंने बोला मिनट्स को छोड़ के इन्होंने क्या किया, नंबर दे दिया, नंबर ऑफ डिवीजन। उसके ऊपर मैं पहले ही एक वीडियो बना चुका हूँ, समझ रहे हो, तो वो देख लेना। वैसे ये इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसा नहीं कि भाई आएंगे ही नहीं, आ भी सकते हैं। तो अपने को देख क्या करना रहता है बैक्टीरिया के डिवीजन में, कुछ नहीं सर, डिवीजन ही तो एक तरीके का रिप्रोडक्शन है। आई गजब, तो
बड़ा हरामी हो बेटा।
तो हाँ रिप्रोडक्शन तो है। इसमें क्या होता है, एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बनते हैं। हाँ सर वही दो बैक्टीरिया से चार, मतलब एक से दो, दो से चार, चार से आठ, ऐसे डिवीजन होता रहता है। आपको सवाल कैसे मिलेंगे ना, आप लोग प्रीवियस ईयर देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि अब बैक्टीरियम, हमें हमारे पास एक बैक्टीरिया है जिसकी rate of bacteria formation 20 minute है। मतलब सर ये क्या, क्या मतलब समझे नहीं, रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन मतलब क्या? अरे रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन मतलब कि एक बैक्टीरिया को दो बैक्टीरिया बनने में जो टाइम लग रहा है वो कितना है, 20 मिनट। हाँ सर समझ गए। उसने हमसे बोला है आफ्टर 2 आवर्स, मतलब 2 घंटे, आफ्टर 2 घंटे how many bacteria are formed. ठीक है, कुछ नहीं करना, मैं आपको 3 फॉर्मूले बताऊंगा, उसको कर लेना तो आपका मतलब इ-, इसे ट्रिक भी समझ लो और उससे जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। नहीं तो आप लोग बैठोगे कि 1 से 2, 2 से 4, 4 से 8, कॉन्सेप्ट भी बता देंगे, ट्रिक भी बता देंगे, आपके क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो अब शुरू करते हैं बिना किसी टाइम पास के। तो देखो बाबा, तो देखो भाई सबसे पहले एक लंबी सांस लो और क्वेश्चन को शुरू करो। देखो एक बैक्टीरिया में जिसका रेट ऑफ बैक्टीरिया कितना है 20 minute, rate of bacteria formation मतलब क्या कि इतने टाइम में वो डिवाइड करके 1 से 2 हो रहा है, ठीक है। और हमसे उसने बोला है आफ्टर 2 आवर्स, अब 2 घंटे में कितने मिनट्स हुए सर, 1 घंटे में 60 मिनट होते हैं। हाँ सर हमने पढ़ा फिजिक्स में, तो 2 घंटे में 120 मिनट हो गए, ठीक है। तो how many bacteria are formed, देखो मतलब इसमें 20 मिनट लगा, इसमें भी 20 मिनट लगा, इसमें भी 20 मिनट लगा और इसमें भी 20 20 ऐसे करते चले जाओगे। 20 20 बिस्किट नहीं है भैया ये, ए 20 20 बिस्किट नहीं है, मिनट्स की बात चल रही है। तो ये देखो 20 और ये 20 कितने हो गए, 120 मिनट, मतलब 20 इंटू थ्री सिक्सटी और 60 60 120 मिनट हो गए। मतलब कि जब 120 मिनट मतलब 2 घंटे बाद जो बैक्टीरिया का नंबर होगा वो कितने होंगे, मतलब 64 होंगे। या तो आप ऐसे निकाल लो, या दूसरा तरीका, दूसरा तरीका नंबर ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन का, वो क्या है, क्या है सर, अरे बता देना रुको तो। नंबर ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन का क्या करना, हमारे पास जो गिवन टाइम है, अच्छा गिवन टाइम अपॉन में Rate of bacteria formation, मतलब जो बैक्टीरिया का डिवीजन वाला टाइम है उससे डिवाइड करने का है। कैसे करोगे? गिवन टाइम कितना भैया? 120 मिनट, मतलब दो घंटे मतलब 120 मिनट। हाँ सर, ये तो भैया किसी को नहीं बताना ना मैथ्स कि एक घंटे में 60 मिनट 60 और दो घंटे में कितने 120 मिनट, ये तो आता है ना। हाँ तो भाई 120 मिनट है और एक बैक्टीरिया कितने में मतलब डिवाइड कर जाता है? 20 मिनट में, ठीक है। तो इसको जब सॉल्व करोगे तो सिक्स आएगा। अब ये सिक्स का मतलब क्या है सर? अरे भाई साहब मतलब छः बार डिवीजन करेगा, समझ रहे हो, तब बैक्टीरिया डिवाइड होगा, ठीक। और तीसरी चीज़ हमें हमसे सवाल में क्या पूछेगा, find the total number of bacteria after two hours, मतलब जब दो घंटे उसने खूब दिल से डिवाइड किया हमसे हमें कितने बैक्टीरिया मिलेंगे, तो यही पूछा ना, how many bacteria are formed. तो क्या करोगे? कुछ नहीं सर, एक और देख लो। तो देखो भाई हमसे पूछेगा टोटल नंबर ऑफ बैक्टीरिया, हम क्या करेंगे? कुछ नहीं। इनिशियल नंबर ऑफ बैक्टीरिया कितने थे सर? कितने थे? अरे <laughs> इनिशियल नंबर ऑफ बैक्टीरिया जो हमें देगा सवाल में, समझो कि लिख, उस वो लिख देगा कि भाई साहब ये वन मतलब ट्वेंटी बैक्टीरिया थे पहले, हाउ, और फिर जैसे ही उसने बोला कि भाई ट्वेंटी मिनट्स बाद कितने बैक्टीरिया होंगे, तो हम लोग इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे टू की पावर एन से। सर अभी हमें कुछ भी समझ में नहीं आया, आपने ये क्या क्या लिखवा दिया, बिल्कुल टेंशन नहीं लेने का, पहली बार में समझ में नहीं आता, समझो। देखो हमसे सवाल पूछेगा how many bacteria are form, ठीक है, और हमसे क्या सवाल पूछेगा कि कितने बार डिवीजन हुआ, मतलब कि जब मान लो कि हमारे पास एक एक बैक्टीरिया था, उसको हमने दो घंटे तक डिवाइड करने के लिए छोड़ दिया, हाँ सर, तो कितनी बार डिवाइड करेगा, तो उसको हम लोग कैसे निकाल देंगे, नंबर ऑफ बैक्टीरिया फॉर्म कैसे निकालोगे, गिवन टाइम अपॉन में रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन, कितनी बार डिवीजन किया, ठीक है। और दूसरा सवाल हमसे पूछेगा टोटल नंबर ऑफ बैक्टीरिया कितने फॉर्म हुए, तो उसके लिए क्या करना, इनिशियल नंबर इंटू टू की पावर एन, मतलब टू की पावर एन क्या मतलब, एन मतलब क्या है, डिवीजन, कितनी बार उसने डिवाइड किया। अच्छा अब इस सवाल को देखो फिर से, तो इस सवाल को जब तुम देखोगे, यही एक भाई ये पता कॉन्सेप्ट है, हर हर क्वेश्चन में ये लग जाएगा। देखो अब बैक्टीरिया बैक्टीरिया हमारे पास, ठीक है, उसका रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन कितना, बीस मिनट, बीस तो मिनट है जिसमें ये डिवाइड करता है, ठीक है। तो हमने निकाल लिया नंबर ऑफ डिवीजन एन, कितना आया, सिक्स आया, ठीक है। अब हमें निकालना क्या, find the total number of bacteria, मतलब how many bacteria are form, total number. तो टोटल नंबर ऑफ बैक्टीरिया कैसे निकालोगे, इनिशियल नंबर कितना है सर, इसमें तो लिखा ही नहीं है, अरे जब नहीं लिखा तो समझ जाना एक एक से शुरुआत करी अपन ने, एक बैक्टीरिया, और उसको 120 मिनट तक डिवाइड, दिल से, मतलब उससे बोल दिया जाओ बेटा तुम दिल से रिप्रोड्यूस करो, समझ रहे हो, <laughs> बैक्टीरिया से, ठीक है, इंटू टू की पावर एन। अब यहाँ एन क्या होगा, अरे डिवीजन सिक्स, समझ रहे हो, तो वन इंटू टू की पावर सिक्स, टू की पावर सिक्स कितना होता है सर, टू टू जा फोर, हाँ फोर टू जा, <laughs> ऐसे करते जाना, वन से टू, टू से फोर, फोर से एट, एट से सिक्सटीन, सिक्सटीन से थर्टी टू, तो ये मैथ्स में पढ़ते हैं अपन, है ना, नहीं कोई बोले कि भैया ये क्या पढ़ा रहे हो, तो टू की पावर सिक्स कितना होता है, सिक्सटी फोर, तो आंसर क्या चला जाएगा, सिक्सटी फोर बैक्टीरिया। ये चार ऑप्शन अपने को दे देगा, thirty two, sixty four, none, zero, अपने को आंसर क्या लगाना है, सिक्सटी फोर बैक्टीरिया, ठीक है, क्योंकि टू की पावर सिक्स कितना होता है, सिक्सटी फोर। कोई सिंपल था ना, कोई दिक्कत थी नहीं थी। अब दूसरा सवाल देखो, अभी थोड़ा धीरे धीरे तुम्हारे बेस बनता चला जाएगा। दूसरा सवाल देखो, देखो उसने हमसे क्या बोला, one point seven five into ten की पावर थर्टी फाइव बैक्टीरिया। अच्छा मतलब टोटल नंबर ऑफ बैक्टीरिया दिया, कुछ ज़्यादा टेंशन नहीं लेने का, समझ लो, उसने हमें टोटल बैक्टीरिया दे दिया, ठीक है। रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन पैंतीस मिनट, मतलब कि एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बनने में, हाँ जी कितना टाइम लग रहा है, पैंतीस मिनट। अब हर बैक्टीरिया का रिप्रोडक्शन वाला टाइम अलग अलग होता है ना, कैसे अलग अलग होता है सर? अरे तुम ईस्ट पढ़े हो, हाँ सर, ईस्ट नब्बे मिनट में डिवाइड कर जाती है। हाँ अगर हम अपनी सेल की बात करें तो उसको चौबीस घंटे लगते हैं। हाँ सर सही कह रहे हो, ऐसे ही मतलब समझ लो हर बैक्टीरिया के लिए, हर सेल के लिए अलग अलग क्या होता है, टाइम होता है, किसका, जनरेशन टाइम, ठीक है। अब उसने बोला after 175 minute how many bacteria are formed. अरे बिल्कुल समझो, कोई दिक्कत है इसमें नहीं है। देख सबसे पहले निकालोगे एन, एन मतलब डिवीजन, ठीक है। कैसे निकालोगे डिवीजन भाई साहब, कितना मिनट है टोटल? हाँ कितना है, तो 175। और एक बैक्टीरिया कितनी टाइम में डिवाइड करता है एक से दो में? 35 मिनट। इसको सॉल्व कर देना, आंसर कितना आएगा भैया, गणित हमारी थोड़ी कमजोर है, आंसर कितना आएगा 5, मतलब कि 5 बार ये डिवीजन करेगा। हाँ सर 5 बार डिवीजन, जब अब, अब समझो जब इसने 5 बार डिवीजन किया तो कितने बैक्टीरिया बने। देखो हमें इनिशियल कितने दिए हैं, one point seven five into ten की पावर थर्टी फाइव। हाँ सर, तो हमें निकालना क्या है, टोटल नंबर ऑफ बैक्टीरिया। उसने सवाल में क्या पूछा, how many bacteria form. Initial कितने हैं भाई साहब, one point seven five into ten की पावर थर्टी फाइव इंटू टू की पावर फाइव। कितनी बार डिवीजन के वो 2 की पावर 5, तो 2 की पावर 5 कितना होता है सर, 2 की पावर 5 वो होता है सर 32। हाँ तो 32 इंटू 1.75 करोगे आंसर कितना आएगा, आंसर आएगा अपना कितना 56 इंटू टेन की पावर थर्टी फाइव बैक्टीरिया हमें मिल जाएंगे। तो आंसर ये चला जाएगा। देखो समझ में आ रहा ना अप्रोच क्या है, हमारे पास बैक्टीरिया होंगे, हाउ वो बोलेगा कि हमें जनरेशन टाइम बताओ, जनरेशन टाइम बताओ, या फिर कितनी बार इसने डिवीजन किया इतने मिनट में, और फिर बोल देगा टोटल बैक्टीरिया निकालो। कॉन्सेप्ट सेम है। अब तीसरे तरीके के सवाल कैसे मिलते हैं ना, वो लिख देगा, क्या लिखेगा कि एक कंटेनर है, हाँ सर एक कंटेनर है, 25 मिनट में वो हाफ, मतलब 25 मिनट में वन बाय फोर भरता है, मतलब 25% भर जाता है, तो कितना टाइम इसको और लगेगा पूरा कंप्लीट होने में। तो इसमें बच्चा पता है बह जाता है, <laughs> बह जाता है मतलब कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि वो देख पढ़ता वो थोड़ी मतलब समझ लो एल्जेब्रा वाले मैथमेटिक लग जाती है उसमें। खैर उतनी ज़्यादा टेंशन नहीं लेना, अभी आओ सवाल देखो क्लियर हो जाएगा। तो देखो भाई ये होते हैं दूसरे तरीके के सवाल जो हमें आने चाहिए। देखो इसमें पता बहुत सिंपल सा एक फंडा होता है, वो क्लियर हो जाएगा तो अपने आप सवाल क्लियर हो जाएंगे। हमारे पास है बैक्टीरियल सेल, ये सब पीएमटी के क्वेश्चन है, मतलब Neet के, समझ रहे हो। लेकिन इससे ये नहीं कि आ ही नहीं सकते, ये सवाल एम्स में पूछे जाते थे क्योंकि ये थोड़े ट्रिकी टाइप के होते थे, क्योंकि वहाँ पे क्या टाइम की थोड़ी पाबंदी होती थी, हाँ, और थोड़े ट्रिकी सवाल होते थे, तो वो बोलते थे कि इसमें एम्स में डाल दो, <laughs> समझ रहे हो। लेकिन ये नहीं कि Neet में नहीं आ सकते, आ सकते हैं, समझ लो। तो देखो बैक्टीरियल सेल है भैया, इसका जनरेशन टाइम कितना है, दो दो मिनट, ज़्यादा नहीं, दो मिनट में क्या एक से दो, दो से चार हो जाता है, ठीक है। If a glass is one fourth filled in eighty minute, ठीक है, मतलब कि एक चौथाई, एक चौथाई बोले तो अरे तुम लोग ग्लास लेते हो तो वन फोर्थ, वन, अरे वन फोर्थ मतलब 25%, अब तो समझ गए, 25% कितने 80 मिनट में भर रहा है, कंप्लीट फिल कितने मिनट टाइम में होगा। तो देखो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, क्या नहीं लेना, टेंशन नहीं लेना। इसने बोला वन फोर्थ कितना 80 मिनट में भरा हुआ है, हाँ जी। ऐसे सवाल जब भी देगा ना वो आपको क्या देगा, जनरेशन टाइम, ये होती है मेन चीज़ जनरेशन टाइम। मतलब कि देखो सुनो, एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया होने में, समझ लो एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया होने में कितना टाइम लग रहा है, मतलब जो है दो मिनट लग रहा है सर, मतलब वही क्या है इसका जनरेशन टाइम। तो वन फोर्थ कितने में, अस्सी मिनट में, हाफ, हाफ कितने में होगा, मतलब हाफ होने के लिए इसका डबल होना चाहिए ना। अरे भाई एक का डबल, अरे यार तुमने हेरा फेरी नहीं देखी, अरे वो इक्कीस दिन में पैसा डबल, फिर उसके इक्कीस दिन में पैसा चार गुना, फिर आठ गुना, सोलह गुना, ऐसे चलता ना, वैसे ही इसमें बैक्टीरिया का डिवीजन है, समझ लो।
ये बाबूराव का स्टाइल है।
अरे बाबू नहीं समझे अभी भी। वन फोर्थ मतलब पच्चीस परसेंट अस्सी मिनट में। जब दो मिनट बाद तुम इसको देखोगे ग्लास जार को, मतलब जो भी आपने लिया होगा, स्टडी के लिए, तो आप देखो कि भाई साहब दो मिनट इसका क्या जनरेशन टाइम, हाँ जी, तो हाफ जब ये भरेगा तो कितने मिनट में भरेगा, एट्टी टू मिनट्स में। थोड़ा थोड़ा समझ में आया कि नहीं आया, क्योंकि दो मिनट क्या है जनरेशन टाइम, मतलब एक से दो होने में दो दो मिनट लग रहा है। तो अब हमारे पास वन फोर्थ है अस्सी मिनट में, तो हाफ मतलब आधा कब भराएगा एट्टी टू मिनट में, दो मिनट बाद। फिर फुल कब होगा एट्टी फोर मिनट पे। समझे नहीं समझे? खेल है इसका जनरेशन टाइम का। अगर यहाँ जनरेशन टाइम में वो चेंज करेगा तो यहाँ पे टाइम में भी चेंज होगा। तो हमसे सवाल क्या पूछा था, कंप्लीट फिल कितने मिनट में हो जाएगा, तो आंसर क्या जाएगा 84 मिनट्स में। क्यों? क्योंकि जनरेशन टाइम कितना है दो मिनट। अभी भी नहीं समझे, क्योंकि देखो ये थोड़ा ट्रिकी टाइप का होता है, तो बच्चा सोचता है क्या बोल रहा है। देख वन बाय फोर मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट अस्सी मिनट में भरा है, ठीक है। जनरेशन टाइम कितना है दो मिनट। अब अस्सी से, हाँ उसको समझ लो वन बाय फोर से उसको हाफ होने में, मतलब कि ये मान लो बैक्टीरिया है तो उसको फिर से दो बनने में कितना दो मिनट लग रहा है, हाँ जी, तो दो मिनट हमने बढ़ा दिए, तो मतलब हाफ जब वो भरेगा तो कितने मिनट में भर जाएगा एट्टी टू मिनट्स में। फिर फुल होने के लिए फिर से डबल करना पड़ेगा उसको, तो एट्टी फोर मिनट में क्या हो जाएगा, फुल हो जाएगा। ये बाबा सवाल है Neet का। अच्छा एक और सवाल देखो, थोड़ा तो क्या दिमाग में सेट हो जाए। तो देखो भाई ये एक और तरीके का मतलब पैटर्न का सवाल है। इसने हमसे क्या बोला, रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन। जब भी मैं देखो दिमाग में ये चीज़ याद रखना, जब भी ऐसे सवाल आएंगे वो क्या बोलेगा, रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन हमको गिवन होगा, मतलब कि एक मिनट, एक मिनट बोले तो क्या, अरे उसमें दो मिनट था ना अभी पिछले क्वेश्चन में, मतलब कि एक बैक्टीरिया से दो बैक्टीरिया बनने में अब इसको कितना समय लग रहा है, एक मिनट, मतलब ये फास्ट फास्ट समझ लो, जल्दी जल्दी रिप्रोड्यूस हो रहा है, समझ लो। अब उन समझ लो, अरे एवोल्यूशन पढ़े हो, हाँ उसमें डार्विन पढ़ा होगा, उसने क्या बोला, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट, जो जल्दी रिप्रोड्यूस करेगा, जिसकी ज़्यादा ऑफ स्प्रिंग होंगी वो क्या करेगा, ज़्यादा देर मतलब समझ लो उसकी ज़्यादा वो चलेंगी प्रोजेनी। तो बाबा क्या है, एक मिनट में क्या हो रहा है, इसकी बैक्टीरिया फॉर्मेशन, मतलब ये एक मिनट में डिवाइड कर रहा है, एक से दो, दो से चार, मतलब अब जैसे एक से दो हुआ तो एक मिनट लगा, फिर दो से चार होगा तो फिर से एक मिनट मान लो, समझ लो। हमसे उस, हमें उसने दिया क्या है, one by fourth fifty eight minute में भरा है, ठीक है। हमसे उसने सवाल में पूछा है वही कि फुल कितनी देर में होगा, ठीक है, फुल मतलब कितनी देर में होगा। देखो सवाल देखो, वन बाय फोर्थ मतलब ट्वेंटी फाइव परसेंट, हाँ जी, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट कितने, फिफ्टी एट मिनट में भरा, मतलब one by four fifty eight minute में भरा। फिर से ये डिवाइड करेगा, हाँ जी, तो ये कितने में आएगा, हाफ पे आएगा, तो हाफ पे आने में कितना, फिफ्टी नाइन मिनट, एक मिनट बढ़ा दिया, अरे समझे कि नहीं, एक मिनट में तो अरे भैया एक मिनट में तो डिवाइड कर रहा है, हाँ जी, तो एक मिनट में डिवाइड किया होगा तो क्या हुआ, हाफ हुआ। अब हाफ से इसको कहाँ जाना है, फुल पे, मतलब फुल मतलब टोटल फ्लास्क को भर देना बैक्टीरिया से। ये क्या है, छोटे छोटे प्यारे प्यारे बैक्टीरिया हैं, बढ़िया मटर गश्ती कर रहे होंगे वहाँ, समझ रहे हो, जैसे तुम लोग नहीं करते, ठीक वैसे बढ़िया मजाक चल रहा होगा, और भाई कैसे हो, ये सब बैक्टीरिया की बातचीत चल रही होगी। तो फुल होने में इसको कितना मिनट लगेगा, सिक्सटी मिनट। नहीं समझे, अरे एक मिनट फिर से बढ़ाओ, हाफ था, हाफ हुआ कितने, फिफ्टी नाइन मिनट में, तो एक मिनट और बढ़ा दो, एक मिनट जैसे ही तुम बढ़ाओगे तो फ्लास्क पूरा भर जाएगा सिक्सटी मिनट में। समझे, अभी भी नहीं समझे, चलो देखो एक घंटा मतलब सिक्सटी मिनट क्या, घंटे का पूर्ण उपयोग, समझ रहे हो, तो सिक्सटी मिनट में क्या हुआ, बैक्टीरिया जो पूरा डिवाइड पूरा भर गया। अब चलो एक और, चलो अपन ऐसे ही पैटर्न बना ले रहे हैं। और अब उसने बोल दिया कि वन बाय फोर्थ जो हमारा बैक्टीरिया का फ्लास्क है वो कितने मिनट में भर रहा है, ट्वेंटी नाइन मिनट्स में।
कितने मिनट में बढ़ रहा है, ट्वेंटी नाइन मिनट्स में, ठीक है, ट्वेंटी नाइन मिनट्स में। तो हमसे भाई अब तुम्हें कुछ नहीं करना, रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन एक मिनट है, हाँ जी, एक, एक मिनट में बैक्टीरिया डिवाइड हो रहा है एक से दो, फिर एक मिनट में दो से चार, ऐसे। तो वन बाय फोर अगर ट्वेंटी नाइन मिनट भरा है, हाँ जी, तो हाफ कितने में भरेगा, एक मिनट और बढ़ा दो सर। अब समझ गए, जब भी तुम्हें ऐसा सवाल आए तो आपको एक मिनट बढ़ाते जाना है। हाफ कितने में, तीस मिनट में, फिर फुल कितने में होगा, इकतीस मिनट में। कोई मतलब सिंपल थी ना, कोई दिक्कत थी इसमें? और पता आप लोग क्या होता है ना, डर जाते हो कि यार ये कैसा हो गया एकदम <laughs> समझ रहे हो, आवाज़ निकल जाती है बॉडी की कि बाबा ये क्या हुआ, कुछ नहीं हुआ, एक मिनट बढ़ाना, क्योंकि हमें रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन दिया होगा सवाल में। वैसे ऐसे सवाल आने के चांसेस हैं, ये नहीं कि आएंगे नहीं, पहले पूछे जाते थे, पहले का ट्रिकी थोड़ा सवाल आता था, अब तो तुम देख ही रहो कि एकदम लो हो गया, समझ रहे हो सिलेबस, मतलब क्वेश्चन के जो पैटर्न है वो एकदम स्लो स्लो हो गए, स्लो स्लो बोले तो अरे ईजी टाइप के, समझ रहे हो। तो आशा करते हैं बाबा ये आपको समझ में आया होगा, रेट ऑफ बैक्टीरिया फॉर्मेशन बवाल ये सब चीज़ें हो जाएंगी आपसे। तो बस पढ़ाई करते रहो गुरुदेव दिल से, और कोई दिक्कत हो तो बाबा बताना। तो बस मैं आशा कर रहा हूँ कि आपके डाउट क्लियर हुआ होगा जिसने मुझसे ये पूछा था comment में। तो बस पढ़ाई करते रहो, all the very very best.
जाने मेरी जाने मन bacphankapyar मेरा भूल नहीं जाना रे। सस्सा मेरा प्यार है जान तुझे किया है, bacphankapyar मेरा भूल नहीं जाना रे। जाने मेरी जाने मन bacphankapyar मेरा भूल नहीं।